सेकंड गुरु मंत्र ऑफ व्लॉगिंग, जब भी आप व्लॉग बनाना शुरू करो तो हमेशा ना अपने फ्रंट कैमरा से व्लॉग कभी मत बनाना। अब यहाँ पे बात आती है कि मैंने हिमाचल वाला का फोटो थंबनेल में क्यों लगाया। और हाँ, इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं आप लोगों को एक खतरनाक ट्रिक बता देता हूँ, जिसके बाद ना मेरा वो वाला वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल चला गया। उस वायरल वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे ऐसे कमेंट आए। एक कमेंट जो कि बहुत यूनिक था, ये कमेंट था कि भाई आप ना यूट्यूब पे सक्सेस नहीं हो सकते। तो भैया जी कुछ दिनों पहले मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे हिमाचल वाला के साथ व्लॉग अपलोड किया था, एक इंटरव्यू अपलोड किया था, जिसके बाद ना मेरा वो वाला वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल चला गया। उस वायरल वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे ऐसे कमेंट आए जो मुझे मोटिवेट भी करते रहे एंड ऐसे बहुत सारे कमेंट भी आए जो मुझे डीमोटिवेट भी करते रहे। उनमें से एक कमेंट जो कि बहुत यूनिक था वो ये कमेंट था कि भाई आप ना यूट्यूब पे सक्सेस नहीं हो सकते क्योंकि आजकल ना हर घर से फोन का कैमरा उठा के व्लॉगिंग शुरू कर दे रहा है एंड हर कोई व्लॉगर बनना चाहता है। उस कमेंट के बदले उन्हें कुछ नहीं कहा, जस्ट उनका thank you किया कि आपने यहाँ पे कमेंट किया, आपने मुझे उस लाइक तो समझा जो कि आपने यहाँ पे लिखा है। मैं पिछले चार साल से लगातार यूट्यूब पे व्लॉग्स बनाते जा रहा हूँ एंड इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप भी कैसे व्लॉग्स बना सकते हो। मैं बेशक यूट्यूब पे सक्सेस नहीं हो पाया हूँ, लेकिन ना यहाँ पे मैंने बहुत कुछ सीखा है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और रही सक्सेस होने की बात, भाई जब तक शरीर में जाना है तब तक मेहनत करते रहेंगे। अगर सक्सेस हुए तो भी ठीक है, अगर नहीं हुए तो कुछ सीखने को तो मिल ही जाएगा। मेरे ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं ना जो ये कहते हैं कि भाई हमें भी ब्लॉगिंग करनी है यार, हमें भी कुछ ट्रिक्स बताओ। तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप भी कैसे ब्लॉगिंग शुरू कर सकते हो एंड जब आपको ब्लॉग बनाना है ना तो आप लोग किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे आपके ब्लॉग काफी प्रोफेशनल लगे और काफी अच्छे देखने को लगे। तो इस वीडियो में चार गुरु मंत्र बताने वाला हूँ। इन चारों गुरु मंत्रों को अगर आप अपने आप में इंप्लीमेंट कर लोगे ना तो पक्का आप एक प्रोफेशनल ब्लॉगर जरूर लगोगे। सक्सेस होना ना होना वो ऊपर वाले के हाथ में। जब भी कोई बंदा ब्लॉगर बनने की सोचता है ना, वो सबसे पहले ये सोचता है कि भाई ब्लॉगर बनने के लिए ना एक एक्सपेंसिव कैमरा होना चाहिए, एक्सपेंसिव ट्राइपॉड होना चाहिए, एक्सपेंसिव माइक होना चाहिए, तभी आप ब्लॉगर बन सकते हो। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोगों ने बड़े से बड़े ब्लॉगर देखे होंगे, वो लोग ना आजकल भी मोबाइल फोन में ही शूट करते हैं। हाँ बेशक उन्होंने बीच में, बिगिनिंग पे नहीं, बीच में उन्होंने कैमरा जरूर खरीदा होगा, लेकिन वो सिर्फ प्रोफेशनल शूट के लिए। आजकल मोबाइल फोन के कैमरा इतने अच्छे आ चुके हैं कि कैमरे की कोई जरूरत नहीं रहती, स्पेशली व्लॉगिंग के लिए। तो सबसे पहला गुरु मंत्र व्लॉगिंग के लिए, no need expensive camera, no need of expensive tripod, no need of expensive mic. आपके पास सिर्फ एक मोबाइल फोन होना चाहिए, आप व्लॉगिंग शुरू कर सकते हो। सेकंड गुरु मंत्र ऑफ व्लॉगिंग, जब भी आप व्लॉग बनाना शुरू करो तो हमेशा ना अपने फ्रंट कैमरा से व्लॉग कभी मत बनाना। फ्रंट कैमरा से जब आप व्लॉग बनाते हो ना तो उसके पीछे दो नेगेटिव सेक्शन है। जब आप फ्रंट कैमरा से व्लॉग शूट करते हो ना तो आपका चेहरा कुछ इस तरह से आता है। Hello everyone, my name is Ramesh, I am from Himachal Pradesh और मैं आप लोगों को आज व्लॉग बताने वाला हूँ। तो आपका वीडियो कुछ इस तरह का दिखता है जो कि बहुत ही बेकार वीडियो होता है, इसलिए भाई कभी भी फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट मत करना। देन सेकंड थिंग, आपका जो बैकग्राउंड है ना वो दिखता नहीं है फ्रंट कैमरा से, क्योंकि फ्रंट कैमरा जब आप पकड़ते हो तो आपके हाथ के काफी नजदीक रहता है आपका फेस, जिस वजह से जो बैकग्राउंड होता है वो बिल्कुल भी नहीं दिखता। जब आप व्लॉग को पब्लिक करोगे यूट्यूब पे तो भाई लोगों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो आपका वीडियो देखना जरूरी नहीं समझेंगे। हमेशा कोशिश करना कि आप हमेशा बैक कैमरा से ही शूट करो, क्योंकि भाई जब आप बैक कैमरा से शूट करते हो ना तो आपकी आंखें सीधी कैमरा पे जाती हैं, ना कि स्क्रीन की तरफ। तो जब भी आप ब्लॉग अपलोड करोगे यूट्यूब पे तो लोगों को ये लगेगा कि इसका आई कॉन्टैक्ट हमारी आई कॉन्टैक्ट से सीधा है, मतलब इसको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस है। ये एक सीक्रेट ट्रिक थी जो मैंने आप लोगों को बता दी। थर्ड गुरु मंत्र ऑफ व्लॉगिंग वो है आपके व्लॉग की साउंड क्वालिटी। अब साउंड क्वालिटी भी दो तरह की होती है, एक होती है हाई और एक होती है लो। अब जैसे मान के चलिए मैं इस चीज के बारे में बताने जा रहा हूँ तो मैं कुछ इस तरह से बताऊंगा। हेलो एवरीवन, जिस जगह पे मैं बैठा हूँ ये बहुत ही खूबसूरत जगह है और इस जगह को ना इंग्लैंड से आए अंग्रेजों ने फाउंड किया था। अब कुछ लोग क्या करते हैं बिगिनिंग में जब वो इस चीज के बारे में बताने जा रहे हैं तो वो कुछ इस तरह से बताएंगे, हेलो जी ये वाली जो जगह है ना जी, यहाँ पे हम पहले आए थे, ये अंग्रेज़ों ने इसको फाउंड किया था इंग्लैंड से, एक अंग्रेज़ अंकल आए थे, उसने उसने इसको देखा था, फिर मैं आज इसको बता रहा हूँ। तो कुछ इस तरह से आप लोगों को नहीं बताना है, आप लोगों को बताना है तो वो डायरेक्ट और सीधा बताना है। एंड आपकी जो वॉइस क्वालिटी होनी चाहिए ना वो काफ़ी ज़ोर से होनी चाहिए ताकि लोगों को सुनाई दे सके। आप लोगों ने देखा होगा जब भी आप कोई वीडियो देख रहे हो या फिर जब भी आप कोई मूवी देख रहे होंगे तो उसकी वीडियो क्वालिटी जितनी भी डाउन क्यों ना हो, अगर उसकी साउंड क्वालिटी अच्छी होती है ना तो आप लोग उस वीडियो को पूरा देख लेते हो। तो यही होता है आपकी वीडियो के साथ भी, आपकी वॉइस में दम होना चाहिए जिस वजह से लोग आपकी वीडियो देखना पसंद करें। किसी व्लॉगिंग के लिए ना साउंड क्वालिटी बहुत ज़रूरी होती है। साउंड का मतलब ये नहीं है कि आप जैसे भी शूट करो, हेलो जी कैसे हो, ये नहीं। जब भी आप vlog बनाना शुरू करो ना तो एनर्जी के साथ शूट करना है। आप चाहे बहुत ज़्यादा दुखी हो, अगर आपको vlog शूट करना है तो भाई उस टाइम आपको खुश होना होगा। आपकी लाइफ कितनी भी डिप्रेस्ड क्यों ना चल रही हो, आपकी लाइफ में कितने भी दुख क्यों ना हो, लेकिन जब आपको vlog शूट करना है तो आप लोगों को बहुत एनर्जी के साथ बहुत जोर से इस vlog को शूट करना है ताकि लोगों को देखने में अच्छा लगे। सो इसलिए साउंड क्वालिटी बेटर होनी चाहिए, बहुत हाई क्वालिटी में बोलना चाहिए ताकि लोग आपकी वीडियो पे बने रहें। फोर्थ एंड लास्ट गुरु मंत्र ऑफ यूट्यूब व्लॉगिंग, शूट थोड़ा थोड़ा और आप होने चाहिए बहुत ज़्यादा बेशरम। जब भी आप व्लॉगिंग इंडस्ट्री में उतरते हो ना तो आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात होनी चाहिए कि मैं बेशरम हूँ, मैं कहीं भी शूट कर सकता हूँ। वहाँ चाहे फिर आपके फैमिली वाले हो, वहाँ चाहे बहुत सारी पब्लिक हो, अगर आपको शूट करना है तो शूट करना है। शूट थोड़ा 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 मीन्स जब भी आप किसी प्लेस पे गए हो, उस प्लेस के बारे में बताने जा रहे हो तो उस प्लेस के बारे में थोड़ा थोड़ा बताएं, जिस वजह से आपका वीडियो ना काफ़ी अच्छा लगे देखने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर आप मंडी गए हो और मंडी में आप लोग इंदिरा मार्केट को एक्सप्लोर करने वाले हो, तो एक्सप्लोर करने के लिए इंदिरा मार्केट में बहुत कुछ है, लेकिन उसका भी एक तरीका है। जैसे अगर मैं जाऊंगा तो मैं सबसे पहले जाऊंगा I love मंडी के पास, वहाँ पे थोड़ा शूट करूंगा। फिर मैं इंदिरा मार्केट के अंदर जाऊंगा, मार्केट के बारे में थोड़ा बताऊंगा। फिर मैं जाऊंगा छोटा सा हाउस है, छोटा सा घर है, वहाँ जाऊंगा, वहाँ शूट करूंगा। एंड फिर थोड़ा बाहर निकलूंगा, बाहर शूट करूंगा, जिस वजह से लोगों को भी देखने के लिए अच्छा लगेगा और लोग लंबे टाइम तक मेरा वीडियो देखेंगे। अगर मैं उस इंदिरा मार्केट के बारे में सिर्फ बाहर से बताना शुरू करूंगा कि ये I love मंडी यहाँ पे लिखा हुआ है, नीचे मार्केट है, वहाँ पे सर्किट हाउस है, वहाँ पे ये है, वहाँ पे ये है, वहाँ पे फलाना है, ढिमका है, इसको यहाँ पे ऐसे फाउंड किया गया था एंड इस अंग्रेज ने इसको बनाया था, यहाँ पे अब इसने ये लगाया, एक ही जगह से बताऊंगा तो लोगों को इंटरेस्ट नहीं लगेगा, वो आपकी वीडियो को बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। सो इसलिए हमेशा ध्यान रखें शूट थोड़ा थोड़ा, जिस वजह से आपकी वीडियो काफ़ी प्रोफेशनल लगे, अच्छी लगे और लोग आपकी वीडियो पर देर तक बने रहें। और हाँ, इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं आप लोगों को एक खतरनाक ट्रिक बता देता हूँ जो कि लास्ट एंड फाइनल ट्रिक है। वैसे मैं इस ट्रिक को बताने वाला नहीं था, लेकिन ट्रिक बता देता हूँ अगर इतना कुछ बता ही दिया है। सबसे खतरनाक ट्रिक वो ये है कि आपके फ़ोन की स्टेबिलिटी। जब भी आप लोग वीडियो शूट करो तो हमेशा अपने कैमरा को ऐसा मत घुमाना, ऐसे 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 घूम रहा है, कभी ऐसे ऐसे हो रहा है, ये चीज़ें मत करना। जब भी आप vlog शूट करो तो एकदम सही जगह पर खड़े होकर एंड अच्छे से शूट करना, ताकि आपकी वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगे। ऐसा ना लगे कि भाई ये क्या भाग रहा है, क्या भगा रहा है कैमरा को, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है। तो इसलिए हमेशा स्टेबिलिटी के साथ शूट करें, आपका vlog बहुत अच्छा देखने को लगेगा। अब बात आती है कि मैंने हिमाचल वाला का फोटो थंबनेल में क्यों लगाया। जब मैं हिमाचल वाला के यहाँ गया था तो मैंने उनसे दो घंटे कंटिन्यू बात की थी। मैंने उनसे हर एक चीज़ के बारे में पूछा, कैसे वीडियो वायरल जाता है, कैसे एडिट करनी है, भाई क्या चीज़ें ऐसी हैं जो व्लॉगिंग करते समय हमें ध्यान में रखनी चाहिए। सो इसलिए जो उन्होंने मुझे गुरु ज्ञान दिया है वो मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। तो भाई उन्होंने जो भी मुझे गुरु ज्ञान दिया ना, वो चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। एंड ऑल्सो मेरा जो चार साल का एक्सपीरियंस है व्लॉगिंग का, मैं बेशक सक्सेस नहीं हो पाया हूँ, लेकिन वहाँ से ना मैंने बहुत कुछ सीखा है जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। मैंने क्या किया कि इस वीडियो में वो वाला थंबनेल लगा लिया। इस वीडियो में मैंने बहुत सारी चीज़ें उनकी वाली भी शेयर की हैं, शायद वो आप लोगों को पसंद भी आई होंगी। तो आज का vlog यहीं पे समाप्त करते हैं। होप सो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना और चाहे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए जय श्री राम, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल।